Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। नीट व जेई को postpone अभी सुप्रीम कोर्ट ही कर सकता है। तेरह सितंबर को होने वाली Neet Exam की तैयारी Nta ने पूरी कर ली है और गवर्नमेंट और Nta अभी नीट व जेई एग्जाम को Further postpone करने के मूड में नहीं है। अभी 14 अगस्त 2020 को सुप्रीम कोर्ट में इसकी हियरिंग है। इसके अलावा गवर्नमेंट ने तो Kcet की एग्जाम डेट भी सेवन सितंबर को अनाउंस कर दी है। बीबीसी को दिए गए NTA Director के Interview में ऐसा प्रतीत होता है कि Nta 13 सितंबर को NEET Exam कंडक्ट करवाने की पूरी तैयारी में है। दोस्तों, मेरी आपसे ये पर्सनल सलाह है कि अभी स्टडी पर ध्यान देना है। नीट postpone होगी या नहीं होगी, कैसे होगी, एग्ज़ाम कैसे होगी, इन बातों पर आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। अभी आपने स्टडी पर ही ध्यान देना है, क्योंकि अभी कोई भी नहीं जानता कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन क्या हो सकता है, कोई अनुमान भी नहीं लगा सकता है। हम सभी जानते हैं कि इतने सारे कोविड केसेज आ रहे हैं, जो भी एग्ज़ाम लगी है, जैसे केईएम लगी है, Kcet एग्ज़ाम लगी है, यूपी बीएड की एग्ज़ाम लगी है, इन सब में सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं हुई है। मगर अगर सुप्रीम कोर्ट तेरह सितंबर का नीट कंडक्ट करवाने का डिसीजन देता है तो हमें एग्ज़ाम तो देनी ही है। तो आप मेंटली तौर पर तैयार रहें कि तेरह सितंबर को अगर एग्ज़ाम होती है तो हम उसमें अच्छे मार्क्स ला सकें। आप अभी स्टडी में जुटे रहें, जो भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। हो सकता है 14 अगस्त को भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ना आए, आगे की डेट मिल जाए, तो आपने इस चक्कर में नहीं रहना है। आपने यही सोच के स्टडी करना है कि ये एग्ज़ाम 13 सितंबर को होगी। तो दोस्तों, जैसे ही कोई अपडेट होगी इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को Like व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।